दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel online panchayat में। आप सभी को पता ही है मेरे YouTube channel online panchayat है और आप अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें जिससे आपको मेरे प्रत्येक नए वीडियो और प्रत्येक नए अपडेट की जानकारी प्राप्त होती रहे। दोस्तों, आज हम PM किसान सम्मान निधि के बारे में चर्चा करेंगे, कुछ महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन देखेंगे। तो दोस्तों, आप सीधे अपने मोबाइल या कंप्यूटर में ओपन कर सकते हैं पोर्टल पर नई इन्फॉर्मेशन देखने के लिए, और जो मैं बताने वाला हूँ वो भी इन्फॉर्मेशन देखने के लिए। तो आप सीधे या तो गूगल सर्च में सीधे डाल सकते हैं PM Kisan dot G O V dot in या यू आर एल में डाल दें P M Kisan dot G O V dot in. तो आपके सामने इस तरह से स्क्रीन आ जाएगी PM किसान सम्मान निधि। अब दोस्तों, इसमें जो महत्वपूर्ण ऑप्शन जो आ गया है, जैसा कि आप सभी को पता ही है, PM किसान सम्मान निधि की पूरी शर्तें आपको पता है, सब चीज़ें पता है, क्या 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 योजना है, इसके बारे में भी विस्तृत से यदि आपको और पता करना है तो और आप डिटेल में देख सकते हैं PM किसान स्कीम के बारे में यहाँ पर। और यदि हुआ तो मैं और पूरा वीडियो भी इस पर बना दूंगा। आज हम ये देखते हैं कि PM किसान निधि जो है, अब इसके लिए कुछ चीज़ें कन्फर्म बिल्कुल कंपलसरी कर दी गई है। इसके बिना आपको PM किसान सम्मान निधि जो है नहीं मिलेगी। तो उसके लिए क्या कंपलसरी कर दिया गया है, तो eKYC is mandatory for PM Kisan registered farmers. Please click KYC eKYC option in farmer corner for Aadhaar based OTP authentication and for biometric authentication. Contact nearest CSC center. तो दोस्तों, ज़रूरी नहीं है कि आप CSC सेंटर ही जाएं। यदि आपको CSC सेंटर यदि आप घर से नहीं कर सकते हैं तो CSC ये कंप्यूटर ऑनलाइन सेंटर जाएं, नहीं तो आप घर बैठे ही अपने मोबाइल या कंप्यूटर से eKYC कर सकते हैं। वो किस तरह से कर सकते हैं तो वो मैं आपको बता देता हूं। और यदि आपसे ये नहीं बनता है तब तब आप CSC सेंटर जाके अपना वेरिफिकेशन जो अंगूठा लगाकर आप कर सकते हैं BIOMATRIC. तो सिंपल जो आप घर से बैठे कर सकते हैं कि eKYC, क्योंकि दोस्तों eKYC जरूरी हो गया, इसके बिना आप जो किसान सम्मान निधि है, PM किसान सम्मान निधि, वो आपको प्राप्त नहीं हो पाएगी। तो ये जरूर कर लें। जैसा कि अभी सुनने में भी आ रहा है कि अभी पाँच छः दिन में ही फिर से मिलने भी वाली है अगली किस्त पंद्रह सोलह दिसंबर तक। तो आप जल्दी से तैयारी कर लें तो उसके बाद आपको किस्त जो आसानी से प्राप्त हो सके। तो क्या करना है आपको, ये आपने ओपन कर लिया पोर्टल, इसके बाद सीधे चलना है। ये आपको नया ऑप्शन दिख रहा होगा न्यू करके फार्मर्स कॉर्नर में eKYC, आप इस पर क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से स्क्रीन जाएगी AADHAR eKYC। तो आप ये घर बैठे कर सकते हैं अपने मोबाइल या कंप्यूटर से, ठीक है, या लैपटॉप से। आपको यहाँ आपका AADHAR नंबर डालना है, बारह अंकों का जो AADHAR नंबर है वो डालना है। यहाँ इमेज, ये जो इमेज लिखी है इसी को हमें यहाँ पर टाइप करना होता है, ठीक है। जैसी यहाँ पर लिखी हुई है वैसी की वैसे ही हमें यहाँ पर टाइप करना होता है, ठीक है। हम ये टाइप कर देते हैं, ये कैपिटल में तो कैपिटल, स्मॉल में तो स्मॉल, है ना। तो ये हम जैसे ही टाइप करते हैं पूरी टाइप करेंगे, इसके बाद हमें सर्च ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो इसके आपके बारे में पूरी डिटेल आ जाएगी, आपका जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वो आ जाएगा, और फिर उस मोबाइल नंबर पे जो पिन भेजने के लिए कहा जाएगा तो हम पिन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही पिन भेजेंगे तो हमारे मोबाइल नंबर पर पिन आ जाएगा और वो OTP जो आएगा उसको हमें यहाँ एंटर करना है। एंटर करने के बाद सबमिट करना है, वेरीफाई करना है। तो वेरीफाई जैसे ही आप करते हैं OTP तो आपका जो है आधार eKYC घर बैठे हो जाएगा। मतलब घर बैठे आप आधार eKYC कर सकते हैं अपने मोबाइल या कंप्यूटर से। और इस आधार eKYC करने के बाद आपको आसानी से अगली किस्त जो है PM किसान सम्मान निधि की प्राप्त हो जाएगी। ठीक है, तो ये प्रोसेस है दोस्तों घर बैठे आधार eKYC करने की। और यदि आपसे ये नहीं बनता है तब आप CSC सेंटर जाएं, ठीक है। फिर CSC सेंटर से भी हो जाएगा। जैसे इसमें लिखा है कि यदि आप eKYC फार्मर्स कॉर्नर से नहीं कर सकते हैं यदि, तो आप CSC सेंटर जाएं, जो ऑनलाइन कंप्यूटर सेंटर्स हैं उन पर जाकर कर सकते हैं। नहीं तो आप घर बैठे ही जो मैंने प्रोसेस बताई इससे घर बैठे ही eKYC आप कर सकते हैं। ये करने के बाद ही दोस्तों आप किसान सम्मान निधि आपको प्राप्त होगी। अच्छा चलिए मैं इसमें एक चीज़ और दिखा देता हूँ, आपको बाकी सारे ऑप्शंस भी एक एक करके बताऊंगा। एक हम देख सकते हैं BENFICIARY LIST जो हम देखते हैं, जैसे मान लीजिए आप किसी पर्टिकुलर गांव, गांव में रह रहे हैं और आपको उस ग्राम पंचायत की पूरी लिस्ट देखना है, आपको अपना नाम भी देखना है, तो आप सीधे यहाँ पर आए BENFICIARY LIST, इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ BENFICIARY LIST under PM Kisan लिखा जाएगा। आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर लें, पूरे इंडिया में जो भी आपका स्टेट्स है, मान लीजिए एमपी है, मध्य प्रदेश है या महाराष्ट्र, जो भी है, मान लीजिए मध्य प्रदेश है तो आप ये क्लिक कर लें। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लें, आपकी जो जिला हो वो आप सेलेक्ट कर लें। इसका सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लें, आपकी जो भी आपकी सब डिस्ट्रिक्ट है वो सेलेक्ट कर लें। इसके बाद ब्लॉक सेलेक्ट कर लें। ब्लॉक सेलेक्ट करने के बाद विलेज सेलेक्ट कर लें। विलेज सेलेक्ट करने के बाद ये आपने सब सेलेक्ट कर लिया है। ये धीरे धीरे आप, आप बस आपको सेलेक्ट करते जाना है, आप एक एक करके सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ गेट रिपोर्ट पर क्लिक कर दें, थोड़ी देर इंतजार करें। इसके बाद दोस्तों आपको पूरी फार्मर्स की यहाँ पर लिस्ट दिखने लगेगी, सीरियल नंबर दिखने लगेगा, फार्मर्स नेम दिखने लगेगा, फादर्स नेम दिखने लगे, दिखने लगे, ठीक है। इसका जेंडर दिखने लगेगा, एड्रेस दिखने लगेगा। ऐसे आप पूरी लिस्ट देखते हैं ग्राम पंचायत की, और ग्राम पंचायत की लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं। जितनी लिस्ट होगी आप यहाँ वन टू थ्री इस पर क्लिक कर कर आगे लिस्ट को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। ये देखिए लिस्ट बढ़ते जाएगी, आगे आपको जितनी पूरी ग्राम पंचायत में अपना नाम देखना है आप अपने नाम आसानी से देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये पूरी प्रोसेस है आपकी लिस्ट देखने की, आपका PM किसान सम्मान निधि में नाम है या नहीं। अब दोस्तों हम एक चीज़ और देख लेते हैं इसी वीडियो में। आपको यदि KCC form डाउनलोड करना है तो वो किस तरह से करें, तो हम यहीं पर नीचे आएंगे स्क्रॉल कर कर, यहाँ आपको दिख रहा है डाउनलोड KCC फॉर्म, तो हम ये, ये जो एरो दिख रहा है डाउनलोड वाला, इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो कुछ क्षणों के इंतजार के पश्चात आपको ये देखिए फॉर्म आपके सामने डाउनलोड होकर दिखने लगेगा, ठीक है। तो ये, ये नेम आप बैंक ब्रांच सिंपल सी है। यदि आप कहेंगे तो इस पर भी मैं वीडियो बना दूंगा किस तरह से इसको फिल करना है ना, किस तरह से इसको भरना है। तो loan application form for agriculture credit for PM Kisan beneficiary, PM Kisan beneficiary जो हितग्राही हैं उनके लिए केसीसी का फॉर्म। तो इस तरह से दोस्तों एक पेज का फॉर्म है, बहुत ही आसानी से फिल कर सकते हैं। किस तरह से फिल करना है यदि ये भी आप बताना है तो मैं एक वीडियो बिल्कुल बता दूंगा हिंदी में कि आप आसानी से हिंदी में इसको फिल कर सके, ठीक है। तो ये पूरी प्रोसेस है दोस्तों। इस आज के वीडियो में हमने तीन चीज़ देख ली। एक तो हमने देख लिया कि किस तरह से eKYC हम घर बैठे अपने मोबाइल या कंप्यूटर से कर सकें, जो ये कंपलसरी हो गया है अगली किस्त PM किसान सम्मान निधि की प्राप्त करने के लिए। उसके बाद हमने देखा किस तरह से हम हितग्राहियों की लिस्ट में अपना नाम देख सकें, अपनी ग्राम पंचायत में अपने ग्राम में अपना पूरा नाम देख सकें कि अपना नाम है या नहीं PM किसान सम्मान निधि में। और तीसरा हमने देखा कि KCC form किस तरह से हम डाउनलोड कर कर प्रिंट कर सकते हैं या सेव कर सकते हैं। तो ये चीज़ें देख ली दोस्तों। और भी मैं इस पर जानकारी पर आपको वीडियो बनाते रहूँगा। इसके लिए दोस्तों आप मेरे साथ बने जरूर रहिए। आपको पता ही है मेरी यूट्यूब चैनल online panchayat है और आप अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें जिससे आपको मेरे प्रत्येक नए वीडियो और प्रत्येक नए अपडेट की जानकारी प्राप्त होती रहे। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।